हेलो बच्चों, उम्मीद है आप बहुत ही अच्छे होंगे और ज़बरदस्त तैयारी कर रहे होंगे अपने बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। आप जानते हैं कि आप न्यूमेरिकल लगाने अगर जाएंगे तो बहुत सारे Numericals किसी चैप्टर पे 50-100 न्यूमेरिकल लगाना इस समय मुश्किल है। तो मैं सेलेक्टेड चूजी न्यूमेरिकल लेके आया हूं जो एग्जामिनेशन में ज़्यादा पूछे जाते हैं, जिनका नाम है Sure Shot Numericals। तो आइए बात शुरू करते हैं। देखिए चैप्टर नंबर 13 के हैं Sure Shot Numericals, और ये मैंने टॉपिक लिख दिए कि मेजरली ये टॉपिक इसके अंदर कवर होते हैं। जैसे आप देखेंगे तो कम से कम आपको याद आ जाएगा। चलिए आगे की बात करते हैं, शुरू करते हैं। देखिए उससे पहले थोड़ी जानकारी कि ये मैंने आपके लिए वन शॉट वीडियो बना दिए हैं, पी वाई क्यूज बना दिया, एमसीक्यू बना दिया, डेरिवेशंस बना दिए, 30 मिनट की वन शॉट सीरीज भी बना दी है और इन सबको एक जगह मैंने इकट्ठा कर दिया और उसका नाम दिया है ऑल वीडियो लाइब्रेरी। बेटा इसके सामने देखिए लिंक लगा हुआ है, इस लिंक को अगर आप क्लिक कर देते हैं तो ये वीडियो ओपन हो जाएगा। एग्जाम टाइम में ये एक बेस्ट टूल है क्योंकि आपका टाइम वेस्ट नहीं होता और आपको ये पता होता है कि अरविंद सर ने मेरे लिए इतना कुछ बनाया है तो वो आखिर क्या है। तो डिस्क्रिप्शन में मैं इनका लिंक दे दूंगा, क्लिक करके आप इसका यूज कीजिए और टाइम वेस्टिंग से बचिए, एक ही जगह सब आपको मिल जाने वाला है। और उसके आगे कई बच्चों को ये लगता है कि भाई जो मैं पढ़ा रहा हूं इसका उनको पीडीएफ मिल जाए, तो पीडीएफ मिल जाएगा। इसके लिए देखिए लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर, क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए और मतलब क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए Arvind Academy Telegram Channel को, और यहां पर मैं पीडीएफ आपको दे दिया करूंगा। अगली बात करते हैं, अभी आप जान रहे हैं कि एग्जामिनेशन और आपके बीच में बहुत कम दिन बचे हैं, इसलिए आप सब कुछ लगा नहीं सकते। तो Sure Shot Questions मैंने आपके लिए बना दिए। ये देखिए Sure Shot Questions हैं और इस Sure Shot Questions को अगर आप लगाते हैं तो लगभग श्योर हो सकते हैं कि ऐसे ही क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। 30-35 सवाल पर चैप्टर है, फुली सॉल्व है, सोल्यूशन के लिए कहीं भागना नहीं। और एडिशनली हम लोगों ने कुछ एमसीक्यू असर्शन रीजनिंग की स्टडी भी दी है जिसको लगा के आप थोड़ा और बेहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं। तो जो बच्चे Sure Shot Question लेना चाहते हैं Physics का या मैथमेटिक्स का या बायोलॉजी का या केमिस्ट्री का, वो 399 प्लस 10% ऑफ के साथ इसको ले सकते हैं। कुछ बच्चों को तीनों सब्जेक्ट चाहिए होता है, बंडलिंग ट्वेल्थ पीसीएम या बेटा ट्वेल्थ पीसीबी, तो आप इसको ले सकते हैं। आपके लिए इकोनॉमिकल पड़े, इसलिए हम लोगों ने क्या किया है 699 में ही इसको ऑफर कर दिया है। इसमें ये फुली सॉल्व मिलेगा, कहीं भटकने की जरूरत नहीं। और ये काफी है बेटा, देखिए ये काफी है, इसको लगाने के बाद आपको कुछ और लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए बात को आगे बढ़ा लेते हैं। और अच्छा हाँ, जो ये लेना चाहते हैं बच्चे ना, उनके लिए बेटा यहाँ पर देखिए आप, तो ये Arvind Academy app है और इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, डाउनलोड करके आप स्टोर सेक्शन में चले जाइए और वहां पर बाय now का ऑप्शन दिखेगा। अगर बाय now का ऑप्शन दिख रहा है तो डायरेक्ट परचेज कर लीजिए, और बाय now का नहीं दिख रहा है, I am interested दिख रहा है तो क्लिक कीजिएगा, आपको एक मैसेज आ जाएगा व्हाट्सएप एसएमएस द्वारा, वहां पर लिंक क्लिक करके पेमेंट कर लेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा, कोर्स आपको मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा ये गूगल की पॉलिसी में कुछ चेंज है, इसलिए शायद बाय now की जगह I am interested का ऑप्शन आपको दिखाई पड़े। चलिए बात को स्टार्ट करते हैं जिस वजह से ये वीडियो बन रहा है। यहां पूछा गया है obtain approximately the ratio of nuclear radii Of the gold isotope and silver isotope, इन दो आइसोटोप का। तो मैं यहाँ पर लेजर पॉइंटर लाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये फॉर्मूला आपको बड़ी अच्छी तरीके से मालूम है, R is equal to R naught A की पावर वन बाई थ्री। ये रेडियस ऑफ न्यूक्लियस का फॉर्मूला होता है कि रेडियस की न्यूक्लियस कितनी हो, न्यूक्लियस की रेडियस कितनी होती है। Are not यहाँ पे कांस्टेंट होता है, उसकी वैल्यू है one point one into ten के पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, और ए होता है मास नंबर। अब इनमें देखिए यहाँ एयू गोल्ड और सिल्वर की बात चल रही है तो इनका रेशियो लगा देते हैं, रेडियस न्यूक्लियस का एयू, रेडियस न्यूक्लियस, अ, सिल्वर का, और ये हो गया देखिए are not A A U का power one by three, R naught A A G का पावर वन बाई थ्री। ये आर नॉट आर नॉट यहाँ पे कैंसिल हो गए जैसा आप देख पा रहे होंगे, और यहाँ पर ए ए यू जो कि वन नाइनटी सेवन था, ए सिल्वर जो कि 107 है, इसका क्यूब रूट आ गया, इसको सॉल्व करोगे 1.23 आंसर आ जाएगा और इस तरह से सवाल हो जाएगा। ये जो सवाल है ना, ये है तो बहुत छोटा लेकिन बहुत काम का है, क्योंकि एग्जामिनेशन में कहीं ना कहीं एमसीक्यू या कहीं और किसी के साथ ये जुड़ा रहता है, तो आप इसको जरूर कर लेंगे, ऐसी मुझे उम्मीद है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं, एकदम समय को बचाते हुए तेजी से। यहाँ पे दिखा हुआ है फ्रॉम, ये ब-, भाई जितना मैं इंपॉर्टेंट मैं इसको फिर से लिखना चाहता हूं तो थोड़ा बटन वटन दबाना पड़ता है तब ये आएगा। तो यहां पर मैं इसको लिखना चाहता हूं, this is very very important बेटा। ये तो सवाल है ना हर 3 सालों में 2 बार आता है। तो यहां लिखा है फ्रॉम द रिलेशन, ये रिलेशन है देखिए, where R naught is a constant, बढ़िया, and A is the mass number of nucleus, show that nuclear matter density, या जो न्यूक्लियस डेंसिटी है वो नियरली कांस्टेंट होती है, इंडिपेंडेंट ऑफ ए होती है। दिस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट बेटा, ये बात आप जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इसको मैं जल्दी से आपको बता देता हूं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यहां देखिए, अगर आप किसी न्यूक्लियस का मास नंबर ले रहे हैं ए, मान लीजिए ए है, और उसका रेडियस ले लीजिए आर, ये किसकी बात कर रहा हूं, न्यूक्लियस की, और साथ में उसका एम जो है वो average mass of a nucleon है। न्यूक्लियॉन किसे बोलते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का कॉमन नेम है, प्रोटॉन या न्यूट्रॉन का कॉमन नेम न्यूक्लियॉन, उसका मास हमने एवरेज मास एम ले लिया है। तो अब आप जानते हैं कि जो मास ऑफ न्यूक्लियस होगा वो क्या होगा, एम इंटू ए, क्योंकि एम तो, स्मॉल एम तो एक न्यूक्लियॉन का मास है और कितने न्यूक्लियॉन हैं मास नंबर के बराबर, मास नंबर होता ही है number of protons plus number of neutrons, ठीक है। तो ये इसका मास ऑफ न्यूक्लियस आ गया। अब हम बात करेंगे वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस की। तो वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस के लिए देखिए वी हो गया वॉल्यूम, यानी 4 स्फेरिकल शेप में four by three pi R cube. R है रेडियस ऑफ न्यूक्लियस। आगे बात करते हैं, इस आर की जगह देखिए आर नॉट ए की पावर वन बाई थ्री डाल देते हैं। ये यहाँ पर रिलेशन दिया भी था, ना दिया होता तो ये रिलेशन होता है, हमारी पढ़ाई में शामिल है। ये बाजू में मैंने लिख दिया R is equal to R naught A की पावर वन बाई थ्री, यहाँ पुट कर दीजिए, पावर तीन लगी हुई है, ये तीन में आर नॉट क्यूब हो गया और A one by three three से गया कट, तो ये four by three pi R naught cube A आ गया। बात समझ में आ गई क्या आया है बेटा? ये वॉल्यूम आया है, आप देख पा रहे होंगे ये वॉल्यूम है। अब आप जानते हैं कि जो न्यूक्लियर डेंसिटी होती है वो क्या होती है भैया? मास अपॉन वॉल्यूम, हम लोगों ने फॉर्मूला बचपन से पढ़ रखा है। तो ये रो हो गई न्यूक्लियर डेंसिटी, एनयू लिखने का मतलब है न्यूक्लियर डेंसिटी। ये मास ऑफ न्यूक्लियस हो गया, <laughs> न्यूक्लियस का टोटल मास, और ये टोटल वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस। तो यहाँ मास के लिए हम ये वैल्यू रख देंगे M A, mass of nucleus, और वॉल्यूम के लिए हमने ये निकाल रखा है volume of nucleus, value put कर दीजिए। ये देखिए एम ए हो गया यहाँ पर ये, और ये जो वॉल्यूम था ये, ये यहां से वैल्यू आ गई। बात समझ में आ गई होगी। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, कट जाएंगी, ए ए कट गया, ये वैल्यू आ गई देखिए three M upon four pi R naught cube. यहां पर small M average mass of a nucleon है जो कि कांस्टेंट है, थ्री अपॉन फोर पाई तो कांस्टेंट होता ही है, आर नॉट भी कांस्टेंट है, इसलिए ये जो पूरी चीज है ये आपकी कांस्टेंट हो गई। और साथ में जब कांस्टेंट है तो ये independent from mass number A, इसमें मास नंबर ए है ही नहीं है और रेडियस भी नहीं है, ये तो आर नॉट कांस्टेंट होता है, रेडियस थोड़ा है ये। तो ये साइज ऑफ द न्यूक्लियस यानी रेडियस ऑफ द न्यूक्लियस से भी इंडिपेंडेंट है। तो ये क्वेश्चन जो है ना न्यूक्लियर डेंसिटी सभी मटेरियल्स के लिए सेम रहती है। कभी-कभी पूछ लेते हैं ए और बी दो मटेरियल की न्यू-, न्यूक्लियर डेंसिटी बताइए, किसी का मास नंबर कुछ, किसी का मास नंबर कुछ, तो दोनों की न्यूक्लियर डेंसिटी सेम होगी क्योंकि ये कांस्टेंट आता है सभी मटेरियल्स के लिए। मेरे ख्याल से बात अच्छी तरीके से आप पकड़ लिए होंगे। अगले सवाल की तरफ चलते हैं और यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट बात आपको दिखाता हूं, मैं इसको पेन में लेके आता हूं, कोशिश कर रहा हूं सीखने की। तो calculate the binding energy of an alpha particle. अच्छा भैया, कई लोग तो जानते हो अल्फा पार्टिकल क्या होता है, यही भूल जाते हैं, तो मैंने याद दिलाने के लिए यहां लिख दिया है कि अल्फा पार्टिकल का मतलब होता है हीलियम का न्यूक्लियस या nucleus of helium, two H E four का न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में क्या हो गया, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन। भाई हीलियम के न्यूक्लियस में चार न्यूक्लियॉन है, दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन, इसे बोलते हैं अल्फा पार्टिकल, इसे ही बोलते हैं। अब लिखा है यहाँ पे देखिए इसकी बाइंडिंग एनर्जी हमको निकालनी है, तो मास ऑफ प्रोटॉन दे रखा, मास ऑफ न्यूट्रॉन अगर ना भी दिया हो तो ये आपके पेपर में शुरुआत में दिया होता है, और मास ऑफ हीलियम न्यूक्लियस आपको दे रखा है। और आपको ये पता है कि वन एएमयू से 931 के आसपास एनर्जी आपकी रिलीज होती है। अब मैं लेजर ले आता हूं, कई बच्चे कहते हैं पॉइंटर दिखता नहीं, तो मैंने जुगाड़ लगाने की कोशिश की है कि दिख भी जाए और थोड़ा बहुत मैं लिख भी सकूं, तो मैं खुद ही इसको सीख रहा हूं अभी। खैर एनीवे, बात को आगे लेके चलते हैं, मास डिफेक्ट की तरफ चले हम लोग। तो मास डिफेक्ट क्या आ जाएगा, इनका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास जोड़ लीजिए पहले अलग अलग। तो दो प्रोटॉन का मास है two into mass of one proton, Two into mass of neutron, one neutron, और इसमें से मास ऑफ हीलियम को घटा दीजिए, ये जो मास ऑफ हीलियम है, तो आपको आ जाएगा मास डिफेक्ट। अलग अलग इंडिविजुअल जो न्यूक्लियॉन्स होते हैं उनके मासेस को जोड़ लिया जाए और उसमें से मास ऑफ न्यूक्लियस जो एक्सपेरिमेंटल मास होता है न्यूक्लियस का उसको निकाल के घटा दें तो ये मास डिफेक्ट आ जाता है, ये डेल्टा एम है। अब यहाँ पे देखिए वैल्यू पुट कर दी, कुछ नहीं, जो वैल्यू दी थी वो पुट कर दी, इसमें कुछ कुछ समझना नहीं है, बस वैल्यू लेके टीप देना है। तो two into this one, two into this one, और ये मास ऑफ हीलियम न्यूक्लियस ये दे रखा था, देखो इसको पुट कर दिया। अब इसको जोड़ घटा लिया, इसके बाद वैल्यू आ गई 0.016095 AMU। अब आपको पता है एक AMU से इतनी एनर्जी रिलीज होती है 931 MeV, तो इतने AMU से कितनी रिलीज होगी, 931 MeV से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, कर दिया आपने मल्टीप्लाई, ये देखिए ये है AMU, ये दे रखा है, और ये 931 का फैक्टर, क्योंकि एक से 931 होती है तो इतने से कितनी होगी, इंटू 931, और ये 14.9844 MEV आपका आंसर आ गया। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे बहुत पूछते हैं, 2023 का क्वेश्चन भी है, लेकिन आता भी खूब है। बड़ी सरल सी बात है कि बाइंडिंग एनर्जी कैसे निकालेंगे। एक क्वेश्चन इस पे और मैं करा देता हूं जिससे आपकी प्रिपरेशन में कोई कमी न रह जाए। चलिए अगला सवाल देखते हैं। लिखा है obtain the binding energy in MeV of a nitrogen nucleus seven and fourteen, और मास दे रखा है नाइट्रोजन न्यूक्लियस का, ये ये क्या एक्सपेरिमेंटल मास है। अब हम लोग क्या करेंगे, मास डिफेक्ट, भाई जो नाइट्रोजन एटम है या न्यूक्लियस है उसके अंदर सात प्रोटॉन और सात न्यूट्रॉन होते हैं, ये आपको पता ना, ये तो, तो हो जाता है Z, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, और चौदह होता है आपका मास नंबर, तो चौदह में से सात गए तो सात न्यूट्रॉन आ गए, बड़े इतना तो जानते ही हैं आप, ये काम हो गया यहाँ पर। अब हम मास डिफेक्ट निकालने के लिए क्या करेंगे, सात प्रोटॉनों का मास जोड़ लीजिए पहले आप, ये लिख दिया सात इंटू एक प्रोटॉन का मास इतने एएमयू, फिर हमने सात न्यूट्रॉनों का मास जोड़ लिया, अलग अलग न्यूक्लियॉन्स का मास जोड़ेंगे, उसमें से एक्सपेरिमेंटल मास ऑफ न्यूक्लियस का घटा देंगे, मास डिफेक्ट आ जाता है। ये न्यूट्रॉनों का सात इंटू एक न्यूट्रॉन का मास एएमयू में मल्टीप्लाई कर दिया, ये वैल्यू आ गई। अब इसमें से ये टोटल मास कितना रखा, इसको जोड़ा तो 14.11550 AMU आ गया। इसमें से जो एक्सपेरिमेंटल मास था नाइट्रोजन का, यानी न्यूक्लियॉन्स बन जाने के बाद न्यूक्लियस, वो रही वैल्यू 14.00307 AMU। ये ऊपर से ये वैल्यू घटा दी जाएगी। अब देखिए इसको घटा दिया, ये देखो घटाया है, और ये मास डिफेक्ट आ गया, ये मार्क्स में होने वाली कमी, यही मास डिफेक्ट आपको एनर्जी देगा। तो डेल्टा एमसी स्क्वायर या एक एएमयू आपको 931.5 MeV देता है, तो इतने एएमयू कितना देगा, ये binding energy of nitrogen nucleus. तो ये इतनी एएमयू उसका मास हो गया, और एक एएमयू से 931.5 MeV एनर्जी मिलती है, तो इतने एएमयू से कितनी मिलेगी, 931.5 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, 104.7 एमईवी आपका आंसर आ गया। इस तरह से आप binding energy of nitrogen nucleus निकाल पाए। बहुत ही तेजी से समझ रहे हैं हम लोग और बहुत इंपॉर्टेंट बातें समझ रहे हैं हम लोग। मेरे ख्याल से बात पकड़ ली है। अगला सवाल मैं करने वाला हूं, ये थोड़ा सा हॉर्स टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन प्यार से मैं समझा दूंगा और देखिए कितने मधुरता से आप समझ जाएंगे। लिखा है एक given coin has a mass of 3 gram. आपको समझाने के लिए मैंने एक कॉइन बना दिया है। ये कॉइन है 3 ग्राम ऑफ कॉपर का बना हुआ। अब ये कह रहे हैं कि इसमें, इसके अंदर जो, इसके न्यूक्लियस में जो, अ, इस, अ, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, इन सभी को अलग करने के लिए कितनी न्यूक्लियर एनर्जी की जरूरत पड़ेगी। बात समझ में आ रही है ना? इसके अंदर एटम्स हैं, एटम्स के अंदर न्यू-, न्यूक्लियस है, उन न्यूक्लियस में प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, तो उन सभी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को अलग करने के लिए कितनी एनर्जी की जरूरत पड़ेगी? उतनी एनर्जी की जरूरत पड़ेगी जितनी बाइंडिंग एनर्जी होती है, उतनी आप दे देंगे तो सब अलग-अलग हो जाएंगे। खैर बात को आगे समझते हैं। ये कॉपर का जो न्यूक्लियस होगा उसके अंदर कितने प्रोटॉन न्यूट्रॉन होंगे बेटा? तो स-, 29 तो हो गए प्रोटॉन और 63 में 29 घटा दो तो 34 न्यूट्रॉन। ये तो कॉन्फ़िगरेशन हो गया कि कॉपर के न्यूक्लियस का हालचाल क्या है। अब इनके मास डिफेक्ट, अब इसको निकालने का तरीका क्या है? एक न्यूक्लियस को अलग करने के लिए कितनी बाइंडिंग एनर्जी लगेगी, जो अभी हम निकाल रहे थे वो बाइंडिंग एनर्जी आ जाएगी। फिर इस कॉइन के अंदर कितने न्यूक्लियस हैं उससे मल्टीप्लाई कर दो, टोटल बाइंडिंग एनर्जी आ जाएगी, बात खत्म हो जाएगी। सिंपल है एकदम। तो ये मास ऑफ 29 प्रोटॉन्स, फिर मास ऑफ 34 न्यूट्रॉन्स, जैसे हम अभी तक निकालते आ रहे हैं बाइंडिंग एनर्जी एक न्यूक्लियस की, वही प्रोसेस इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यहां पर 34 इंटू एक न्यूट्रॉन का मास रखा, मल्टीप्लाई करके ये वैल्यू आ गई। अब इनका टोटल ले लो भाई, टोटल ले लिया, जोड़ दिया दोनों को, 63.52185 एएमयू आ गया। अब इसका जो एक्सपेरिमेंटल मास था कॉपर का, देखो ये, ये मास ये दे रखा है 62.92960, ये एक्सपेरिमेंटल मास कॉपर का इसमें से घटा मारिए, ये जो वैल्यू दे रखी थी, यानी ये न्यूक्लियस बनने के बाद का मास है, घटा दिया। अब आपको मिल जाएगा मास डिफेक्ट। ये देखिए मास डिफेक्ट हो गया, माइनस कर दिया, इसमें से घटाया, ये वैल्यू आ गई। This is the mass defect. Binding energy एक न्यूक्लियस की कैसे निकलती है, देखिए binding energy of copper one nucleus, इतना मास डिफेक्ट है और एक एएमयू से 931.5 एमईवी एनर्जी निकलती है। इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये वैल्यू हो गई। अब ये जो पांच five fifty one point five zero three two MeV है, ये जो बाइंडिंग एनर्जी है ना, ये एक न्यूक्लियस की, ध्यान दीजिएगा, और यहां तो 3 ग्राम कॉपर की बात कर रहा है, तो हमको ये ढूंढना पड़ेगा ये 3 ग्राम कॉपर में कितने एटम्स हैं या कितने न्यूक्लियस हैं। जितने न्यूक्लियस होंगे उसको इससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल वैल्यू आ जाएगी बाइंडिंग एनर्जी को, और इतनी ही वैल्यू अगर आप दे दोगे तो बाइंड रहेंगे ही नहीं, वो निकल जाएंगे, है ना। तो चलिए आगे देखते हैं कितने एटम्स इसके अंदर हैं। तो अब देखिए number of atoms in 63 gram of copper.
ये 63 कहां से आया मैं पीछे दिखा दूं आपको एक बार। ये देखिए यहां पर ये 63 इसका एटॉमिक मास नंबर है। तो 63 जो आप वैल्यू लिख रहे हैं ग्राम ऑफ कॉपर में, इस ये एक मोल हो गया, एक मोल। तो एक मोल में कितने नंबर होते हैं न्यूक्लियस के? एवोगाद्रो नंबर के बराबर कह लीजिए, या तो सिंगल ही है सीयू, उतने एटम इतने ही न्यूक्लियस। तो 6.023 इंटू टेन की पावर 23 इसके अंदर एटम्स हो गए। और क्योंकि कॉपर एटम में एक ही न्यूक्लियस है, मतलब एक एटम एक न्यूक्लियस, तो उसके अंदर इतने न्यूक्लियस भी हो गए। अब देखिए 3 ग्राम में कितने एटम्स हैं, 3 ग्राम में, 3 ग्राम की बात चल रही है ना, तो ये पता था 63 ग्राम में, तो 3 ग्राम में कितना हो जाएगा, three upon sixty three into Avogadro number. इतनी वैल्यू आ गई कि इतने 3 ग्राम ऑफ कॉपर में इतने आपके एटम्स हैं, और जितने एटम्स उतने न्यूक्लियस। आगे की बात करते हैं, energy required to separate all the neutrons and protons from each other of 3 gram of copper coin. अब 3 ग्राम ऑफ कॉपर कॉइन में कितने एटम्स हैं ये मैंने निकाल रखा है, या कितने न्यूक्लियस हैं। एक को कितने थे वो हमको पीछे से मालूम है, इसको मल्टीप्लाई कर दो एक बाइंडिंग एनर्जी के न्यूक्लियस से। ये देखिए पिछली वाली बाइंडिंग एनर्जी 551.5032 और ये नंबर ऑफ एटम्स से या नंबर ऑफ न्यूक्लियस दोनों बराबर है, उसको मल्टीप्लाई कर दिया तो 1.582 इंटू टेन की पावर 25 एमईवी आ गया। इतनी न्यूक्लियर एनर्जी आप दे देंगे 3 ग्राम कॉपर को, तो भाई साहब इसके न्यूट्रॉन और प्रोटॉन सब अलग-अलग हो जाएंगे। एक हॉर्स टाइप का क्वेश्चन देखिए 2-4 मिनट में आपको मधुरता से समझा दिया, इसको करने की प्रैक्टिस कर लीजिएगा। चलिए अगला सवाल बनाते हैं। लिखा है suppose we think of fission of iron 26 Fe 56 nucleus into 2 equal fragments. Iron टूट रहा है दो इक्वल फ्रेगमेंट्स में, एल्युमिनियम इस 13 AL 28 में। Is the fission energetically possible? ये जो फिजन है एनर्जेटिकली पॉसिबल होगा? Argue by working out Q of the process given by वगैरह वगैरह। तो देखिए यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, अगर क्यू वैल्यू हमारी पॉजिटिव आती है क्यू वैल्यू, तो ये एनर्जेटिकली पॉसिबल होगा, और क्यू वैल्यू निगेटिव अगर आती है तो ये पॉसिबल नहीं होगा। तो हमें क्यू वैल्यू निकालनी पड़ेगी कि इस रिएक्शन की क्यू वैल्यू क्या है। क्यू वैल्यू क्या होती है? इनिशियल एनर्जी में से फाइनल एनर्जी घटाना। अभी आप समझ जाएंगे। इस इक्वेशन को देखिए, आप देखिए ये इसकी इनिशियल एनर्जी हो गई जो मैंने लिखा है, और ये इसकी टोटल जो फाइनल एनर्जी है फाइनल एनर्जी हो गई। इस इनिशियल से ये फाइनल एनर्जी हम घटा देंगे, अगर वो प्लस आती है तो ये पॉसिबल है, अगर ये नहीं प्लस आती निगेटिव आती है तो नॉट पॉसिबल है। चलिए निकाल लेते हैं। तो हमने क्यू निकालने के लिए मास ऑफ, अ, आयरन ले लिया और इसमें से इस दोनों का मास घटा मारा है।
और एमसी स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दिया है। एनर्जी निकालनी है या डेल्टा एम ही निकालते नौ सौ इकतीस से मल्टीप्लाई कर देते, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये एम इसका मास, इसमें से इसका मास, इनिशियल में से फाइनल घटाया, सी स्क्वायर लिख दिया। या आप सीधे नाइन इतना जो एमयू आएगा, जो ये डिफरेंस आएगा उसको एक एमयू से नौ सौ इकतीस दशमलव पांच एमईवी एनर्जी रिलीज होती तो इतने से कितनी होगी, 931.5 एमईवी। अब इसकी वैल्यू आपने कैलकुलेट की जो कि नेगेटिव आ गई, देखिए nine minus twenty six point nine zero MEV. तो क्यों नेगेटिव है, इसका क्या मतलब है कि ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगी। क्यों? क्योंकि भाई ये इस समय ये कम एनर्जी पर है और ये ज्यादा एनर्जी पर है, इसमें से घटाए हो ना तो इसको इसकी एनर्जी बढ़ी है तो एनर्जी देनी पड़ेगी ना, अपने आप कैसे फूटेगा फिर ये फूटेगा तो ज्यादा एनर्जी हो तब तो फूट के कुछ और बना दें हम। तो बात आप समझ गए होंगे, यही बात मैंने लिख दी, as the Q value is negative the fission is not possible energetically. तो ये एनर्जेटिकली ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि क्यू वैल्यू नेगेटिव है। इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो अगर आप इसको क्यू वैल्यू के कॉन्टेक्स्ट में नहीं जानते होंगे तो सवाल हाथ से निकल जाएगा, और आप मुझसे पढ़ रहे हैं तो सवाल हाथ से नहीं निकलने दूंगा, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को शामिल किया है। ठीक है, Arvind Academy और अरविंद सर लगे हैं आपके साथ। अगली बात करते हैं हम लोग अगले न्यूमेरिकल की। The fission properties of plutonium are very similar to those of uranium. The average energy released per fission is 180 MeV. बहुत अच्छी बात है। How much energy in MeV is released if all atoms of 1 kilogram, 1 kilogram ध्यान से पढ़ लीजिएगा, प्योर प्लूटोनियम अंडरगो फिजन। एक फिजन में 180 एमईवी निकल रही है, एक किलोग्राम में कितनी निकलेगी ये बताना है। बड़ा सरल सवाल हो गया भाई। Number of atoms in 239 gram of plutonium, 239 क्या है इसका मास नंबर, तो ये एक मोल नंबर ऑफ एटम्स या न्यूक्लियस हो गए 6 एवोगाद्रो नंबर के बराबर। अब एक ग्राम में कितने, एक ग्राम का मतलब 1000 ग्राम प्लूटोनियम में कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं, तो इसको आप उसी तरीके से this one upon 239 into 1000 कर दीजिए, तो एक, इतने इसके अंदर न्यूक्लियस आ गए, है ना, प्लूटोनियम के अंदर। अब आप जानते हैं कि एक न्यूक्लियस के फिजन में 180 एमईवी की एनर्जी निकल रही है, तो इतने न्यूक्लियस निकल तो फोड़ फूटेगा तो कितनी एनर्जी निकलेगी साहब, इससे मल्टीप्लाई कर दो 2.52 इंटू टेन की पावर 24 इंटू 180, देखिए किया ना, और ये वैल्यू देखिए क्या आ गई 4.54 इंटू टेन की पावर 26 एमईवी, ये आंसर आ गया कि एक किलोग्राम या 1000 ग्राम को फोड़ा गया है तो कितनी बात बनी है। तो मेरे ख्याल से ये बात आप समझ पाए होंगे। And thank you very much for watching. Arvind Academy channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा टॉप क्वालिटी कंटेंट के लिए, फिजिक्स टॉप क्वालिटी कंटेंट और सरलतम भाषा, इजी लैंग्वेज, आसान भाषा में सीखने के लिए। डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक हैं, उनको जरूर देख लीजिएगा, आपके रिजल्ट में चार चांद लगाने की काबिलियत रखते हैं वो। Thank you very much, wish you all the best.